हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते, आदाब, very good life to you all. मैं DrKanchansDesk अपने डेस्क पे आपका स्वागत करती हूँ। आज मैं एक बहुत इम्पॉर्टेंट टॉपिक आपके सामने लेके आई हूँ और क्योर भी लेके आई हूँ। वो है पैरालिसिस, जिसे सिंपली हिंदी में हम लोग लकवा मारना कहते हैं। मैं इस बारे में पहले ही अपनी एक वीडियो बना चुकी हूँ जिस, जिसमें मैंने नर्वस सिस्टम में बताया था कि किस तरह हमारा ब्रेन ऑर्डर देता है सभी ऑर्गन्स को और वापस वो ऑर्गन ब्रेन को वापस मैसेज देते हैं कि उन्होंने ब्रेन का ऑर्डर मान के काम किया है। लेकिन पैरालिसिस वो स्टेज है जबकि इंसान की किसी मसल की ताकत ख़त्म हो जाती है या कम हो जाती है, मीन्स लॉस ऑफ स्ट्रेंथ। क्यों? क्योंकि जो ब्रेन है वो जो मैसेज दे नहीं सकता, उसके सिग्नल जो हैं वो मसल्स तक नहीं पहुंचते और मसल्स जो हैं वो काम करना बंद कर देती हैं और इंसान के बॉडी के किसी भी पार्ट पे पैरालिसिस हो सकता है। आप समझ गए होंगे कि paralysis is the loss of strength. If brain, nerves और spinal cord get damaged, signals don't move to muscles. ये जो प्रॉब्लम है ये एक नर्व सेल्स की जो चेन होती है जो कि बॉडी के पार्ट्स तक जाती है, दिमाग से शुरू होके वो डैमेज हो जाती है। और ये कई तरह का पैरालिसिस होता है, जैसे दो तरह का, पहली तरह का जो है वो लोकलाइज्ड है, मतलब ये किसी बॉडी के एक पार्ट को रोक देता है। दूसरा है जनरलाइज्ड, जैसे कि एक बहुत चौड़ा बड़ा एरिया जो है बॉडी पार्ट का वो अफेक्टेड होता है। It's localized when it affects only one part of body. Paralysis generalized if it affects the wider area of body. ये आप याद रखें। लोकलाइज्ड जो है वो मोनोप्लेजिया हो सकता है, जैसे, जैसे सिर्फ एक किसी पार्ट का रुक जाना, localized as monoplegia where one limb is affected and B one is hemiplegia, कि अधरंग, जिसे हम अधरंग कहते हैं, माने बॉडी के पूरा आधा पार्ट जो है वो रुक जाता है।
और फिर है डिप्लेजिया, उसमें हमारे जिस्म के दोनों तरफ के पार्ट में इफेक्ट होता है और बॉडी के दोनों, जैसे अगर लेग्स खराब होंगी तो दोनों लेग्स ही रुक जाएंगी, अगर आर्म्स पे पैरालिसिस का अटैक होगा दोनों आर्म्स काम नहीं करेंगी। आप समझ गए होंगे कि ये किस किस तरह का होता है। एक होता है क्वाड्रिप्लेजिया, जिसमें entire area from neck down, गर्दन से लेकर नीचे तक पीठ ही पूरी पैरालाइज्ड हो जाती है। और there are many types and degrees of paralysis, बहुत तरह की डिग्रीज, बहुत तरह के टाइप हैं पैरालिसिस के। कंडीशंस ऐसी होती हैं, पार्शियल यानी पैरालिसिस, पैरालिसिस क्या है कि उसमें जो मसल्स हैं उनके ऊपर कंट्रोल होता है, जैसे कि फेशियल पैरालिसिस, ये ठीक हो जाता है, बहुत जल्दी ठीक होता है, आप फिक्र ना करें, क्योंकि कई बार लोगों को बहुत ठंडी जगह में, जैसे माउंटेन एरियाज़ में जाके एकदम से उनका चेहरा लगता है, वो दांत रुक जाते हैं, बोला नहीं जाता और आधे चेहरे पे कुछ भी फीलिंग नहीं रहती। ये सब ठीक करना बहुत आसान है, आप कभी मायूस या निराश ना हों। आप देखिए टेटनस से जो लॉक जॉ होता है, यानी जबड़ा एकदम से स्टिफ हो जाता है कभी-कभी खाते हुए या कुछ, कभी बचपन में चोट लगी थी लेकिन टिटनेस के इंजेक्शन नहीं लगे या टिटनेस का इलाज नहीं किया, तो लॉक जॉ भी एक तरह का पैरालिसिस है, लेकिन क्षणिक, थोड़ी देर के लिए। इन सब के इलाज बहुत आसान हैं। दूसरा है कंप्लीट मसल्स जो हैं वो बिल्कुल मूव नहीं करती, complete where muscles are not moved at all. Third type है परमानेंट, जो कि मसल्स जो हैं उन पे कंट्रोल हमेशा के लिए ख़त्म हो जाता है, when muscle control never comes back. Fourth type temporary, थोड़े दिन के लिए या थोड़े घंटों के लिए। अब देखिए कि ना, हर इंसान ने पैरालिसिस का अटैक कभी ना कभी लाइफ में महसूस किया होगा, लेकिन उसे नहीं मालूम कि उस पे वो अटैक आया है। वो कैसे? स्लीप पैरालिसिस वो क्या है? आप देखेंगे कभी-कभी आप सुबह जाग जाते हैं, आपकी नींद खुल जाती है, लेकिन आप उठना चाहते हैं, आप उठ नहीं सकते। आपको लगता है आपकी लेग्स में जोर नहीं है, आपके बाजुओं में उठने की ताकत नहीं है, लेकिन वो टेम्परेरी है, वो 10-15 मिनट में ठीक हो जाता है।
फिफ्थ टाइप क्या है? फ्लैसिड। इसमें क्या होता है? मसल्स गेट फ्लैबी, भारी हो जाती हैं, फ्लैसिड हो जाती हैं, मोटी हो जाती हैं या श्रिंक हो जाती हैं, सिकुड़ जाती हैं। सिक्स टाइप है स्पास्टिक, जब मसल्स जो हैं बहुत टाइट हो जाती हैं, हार्ड हो जाती हैं, जिसकी वजह से जर्किंग होती है, आ, हिलती हैं, स्पाज्म होते हैं। अब हम चलते हैं कॉजेस ऑफ पैरालिसिस पे। पैरालिसिस की वजह क्या है, रीजंस क्या हैं? वो है स्ट्रोक, ब्रेन स्ट्रोक, दूसरा स्पाइनल कॉर्ड इंजरी, तीसरा हेड इंजरी, कभी सिर पे चोट लगना, गिर जाना, multiple sclerosis. Next cerebral palsy, toxins, body के अंदर टॉक्सिन्स प्रोड्यूस होते हैं। हमारे अंदर जो मसल्स हैं वो ओवर यूज जब हम करते हैं तो बॉडी के मसल्स ही एक तरह का पॉइजन प्रोड्यूस करते हैं जो कि मसल्स को काम करने से रोक देता है। और इसके बारे में मैं आगे बताऊंगी और आपको पॉइजन्स, जहर, पेरिफेरल न्यूरोपैथी, इन सब वजहों से हमें पैरालिसिस होता है और होम्योपैथी में इसका बहुत अच्छा इलाज है। सबसे पहले मैं जाऊंगी क्रोटेलस पे। अगर स्ट्रोक से, ब्रेन स्ट्रोक की वजह से पैरालिसिस होता है तो क्रोटेलस को आप याद रखें। पोटेंसी मैं आगे बताऊंगी, डोजेस मैं आगे बताऊंगी, आप सुनते रहें। प्लेटिना, प्लेटिना वो मेडिसिन है आप देखिए जो कि उन औरतों के लिए बहुत कारगर है जो बहुत घमंडी होती हैं, बहुत उनको ईगो होता है, वो दूसरी औरतों को बिल्कुल छोटा समझती हैं और बहुत हीन दृष्टि से देखती हैं, उनका हर वक्त दिमाग ऊंचा ही रहता है। तो प्लेटिना कब हम यूज़ करेंगे? आप देखिए उस फेशियल पैरालिसिस के लिए या नमनेस के लिए जिसमें चीक्स नम हो जाते हैं, गाल जिसको रुखसार कहते हैं वो सुन्न हो जाते हैं, लिप्स, होठ बिल्कुल नम हो जाते हैं, ज़ुबान नम हो जाती है। तो जब फेशियल पैरालिसिस हो तो प्लेटिना बेस्ट मेडिसिन है। और नेक्स्ट चलते हैं paralysis of lower extremities, legs वगैरह का, नाभि से नीचे का, नेवल से नीचे के पार्ट जब नमनेस दिखाएं तो हम क्या यूज़ करेंगे? हम रस्टॉक्स, डलकामारा, कोनियम, कोनियम को कभी ना भूलें। नेक्स्ट चलते हैं, अगर ज़ुबान जिसे हम जीभ कहते हैं, टंग, अगर उसका पैरालिसिस होता है, ये टेम्परेरी होता है, और इसके लिए बेस्ट मेडिसिन है क्यूप्रम मैट। अच्छा, फेशियल पैरालिसिस कई बार होता है कि जब इरिप्शंस, जो हमें इरिप्शंस होती हैं, जैसे पॉक्स की, जैसे अर्टिकेरिया की, जैसे मीजल्स की, जब हम उसको दबा देते हैं, सप्रेस कर देते हैं किसी एलोपैथिक मेडिसिन से या ठंडा पानी ऊपर डालने से, ये सप्रेस हो जाती हैं, छुप जाती हैं। और इस वजह से अगर फेशियल पैरालिसिस होता है तो आप हमेशा कॉस्टिकम और बेसिलियम को याद रखें। आप एक बात और याद रखें, राइट साइडेड फेशियल पैरालिसिस के लिए कॉस्टिकम है, लेकिन कॉस्टिकम को हमेशा मैं टॉप पे रखती हूँ। वो हर तरह के पैरालिसिस की बेहतरीन दवा है, par excellence remedy is causticum. Next चलते हैं हम स्टैनम और लैकेसिस पे एक साथ। क्यों? और क्योंकि वो हेमीप्लेजिया की बेस्ट मेडिसिन है। Stannum and lachesis hemiplegia half sided paralysis को ठीक करता है। Opium, opium right sided paralysis की बेस्ट मेडिसिन है। अब हम चलते हैं कॉक्यूलस पे। कोक्यूलस के बारे में मैं एक बहुत ख़ास बात बताना चाहती हूँ। इसको जल जमनी कहते हैं, जल जमनी। कोक्यूलस का होम्योपैथी में बहुत यूज़ है, चक्करों के लिए बहुत, सी साइडेड जो इफेक्ट्स होते हैं बॉडी पे, सी साइड्स पे या डैम्प क्लाइमेट में जो चक्कर आते हैं उसके लिए कोकुलस बेस्ट है। लेकिन इसको जल जमनी कहते हैं, जिसको, जिसका आयुर्वेद में बहुत ज़बरदस्त इफेक्ट है। क्यों क्यों इसको जल जमनी कहते हैं? क्योंकि इस प्लांट से पानी भी जम जाता है, तो जो चीज़ जमाएगी वही हमें तरलता भी देगी, लिक्विडिटी भी देगी, और हमारे अंदर पैरालिसिस की वजह से मसल्स हार्ड जम जाती हैं। कोक्यूलस को हमेशा याद रखें, अगर अपर आईलिड का पैरालिसिस हो, ऊपर की जो हमारी पलक है वो हिलना बंद हो जाए तो कोक्यूलस आप लें। नेक्स्ट मैं चलती हूँ सार्कोलैक्टिक एसिड। ये सार्कोलैक्टिक एसिड क्या है? पहले भी मैंने आपको बताया कि जो मसल्स हैं उनके ओवर यूज़ से हमारे मसल्स खुद एक तरह का एसिड बनाते हैं और वो मसल्स को ही डिस्ट्रॉय करते हैं। तो मसल के जो पॉइजन से बनी हुई सार्कोलैक्टिक एसिड है वो बेस्ट मेडिसिन है, उसके जैसी कोई दूसरी मेडिसिन नहीं है।
नेक्स्ट है लेथाइरस। लेथाइरस जो है वो लोअर लिम्स की टांगों के लकवे की बेस्ट दवा है और पैराप्लेजिया की बेस्ट दवा है। नेक्स्ट चलते हैं नक्स वोमिका पे। नक्स वोमिका किसी भी तरह के पैरालिसिस की बेस्ट दवा है। Gelsemium, gelsemium is par excellence remedy against many many diseases, specially muscular paralysis. Next है प्लम्बन मैट और पिक्रिक एसिड। पिक्रिक एसिड जो है वो हमारी नर्व्स का टॉनिक है, मसल्स का टॉनिक है और पिक्रिक एसिड जो है उस पैरालिसिस के लिए है जो एसेंडिंग ऑर्डर में हो, ऊपर से नीचे नहीं, साइड टू साइड जो पैरालिसिस होता है उसमें आप पिक्रिक एसिड और प्लम्बन मैट को याद रखें और कोनियम को भी। कोनियम का जिक्र मैं पहले भी कर चुकी हूँ, इन्हें कभी ना भूलें। नेक्स्ट चलते हैं हम बेल्स पाल्सी की तरफ। फेशियल लेफ्ट साइडेड पैरालिसिस, उसमें आप कैडमियम सल्फ को याद रखें और आप बिल्कुल ठीक हो जाएंगे। नमनेस जो है, नमनेस जो है वो भी एक तरह का सुनपना है और पैरालिसिस भी एक तरह का सुनपना है, लेकिन दोनों की डिग्री में फ़र्क है। और आप अगर इन मेडिसिन्स को यूज़ करते हैं तो आप बिल्कुल ठीक हो जाएंगे, मेरा ये आपको एक दावा है। और मैं एक चीज़ की और श्योरिटी बताना चाहती हूँ कि कुछ तेल बनते हैं, बेस्ट तेल है जो इंडिया में अवेलेबल है, बाकी जगहों का मुझे नहीं मालूम, वो है महामाशा तेल। महामाशा तेल में बहुत कुछ है। जब मैं तेलों का जिक्र करूंगी कि उसमें क्या-क्या है तो मैं एक अलग वीडियो बनाऊंगी। ये किस कंपनी का अवेलेबल है वो मैं आपको आज ही बताना चाहती हूँ। वो कंपनियाँ हैं पतंजलि दिव्य महामाशा तेल, जो बाबा रामदेव और बालकृष्ण जी उसको प्रमोट कर रहे हैं और ये मसल्स में नई जान लाता है तेल। नेक्स्ट है केरला आयुर्वेद लिमिटेड। नेक्स्ट है नागार्जुना। नेक्स्ट है श्री अथर्व आयुर्वेद। नेक्स्ट फार्मेसी है आर्य वैद्य फार्मेसी। नेक्स्ट है कोटकल महामाशा तैलम। ये साउथ इंडिया में मस्कुलर प्रॉब्लम के लिए हर तरह का तेल बनता है और इसमें क्या-क्या होता है इसका मैं जिक्र फिर अगली वीडियो में करूँगी, आप मुझे देखते रहें। और पोटेंसी की मैं अगर बात करूँ तो पोटेंसी मैं 200 या 1 एम चूज़ करती हूँ according to frequency of disease and according to severity of disease. आपने मुझे सुना, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो Subscribe करें और शेयर करें, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को मेरी वीडियो का फ़ायदा हो। Thank you for watching, thank you for listening.